कल है फर्स्ट September और जो वर्क लाइसेंस और कार्ड के जो fines है ना, वो कल से कैलकुलेशन उनकी स्टार्ट हो जाएगी। मतलब क्योंकि September तक का जो है वो टाइम दिया गया था, अब कल क्योंकि फर्स्ट September स्टार्ट हो रही है तो कल से वो fines की कैलकुलेशन आपकी स्टार्ट हो जाएगी। जिस जिसने भी अभी तक रिन्यू नहीं करवाए अपने कार्ड्स और अपने वर्क लाइसेंसेज, वो फ़ौरन करवा लें, वरना आपको फ़ाइन देना पड़ेगा। ये तो हो गया नंबर वन, समझ आ गई बात, कार्ड्स और वर्क लाइसेंसेस। नंबर दो, अगर आपका वीज़ा एक्सपायर है और आपने ट्रैवल कर दिया है पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश कहीं पर भी, तो आप उसी एक्सपायर वीज़ा पर वापस नहीं आ सकते। आपको एक नया वीज़ा लेना पड़ेगा जो कि आपका अरबाब अप्लाई करेगा और आपको इशू होगा। उस नए वीज़े पर आपको यहाँ पर आना पड़ेगा। अब इसके साथ बहुत सारे और क्वेश्चन मार्क बन जाते हैं कि क्या नए वर्क वीज़ा के लिए हमें दोबारा से मेडिकल जमा कराना पड़ेगा, क्या उसके लिए अगर लोग कोई आ रहे हैं प्रोटेक्टर वगैरह पाकिस्तान में जो लगता है वो दोबारा से लगवाना पड़ेगा, क्या उसके लिए वो तमाम फॉर्मेलिटीज़ पूरी करनी पड़ेंगी जो कि पहले करनी पड़ती थी। जी हाँ, अगर आप नए वीज़े पर आ रहे हैं तो प्रोटेक्टर आपको दोबारा लगवाने की ज़रूरत नहीं है, प्रोटेक्टर आपका वही चलेगा जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का है। लेकिन अलबत्ता आपको मेडिकल जो है वो नया देना पड़ेगा, क्योंकि मेडिकल की जो वैलिडिटी होती है वो सिर्फ तीन महीने की होती है और तीन महीने के बाद वो मेडिकल आपका एक्सपायर हो जाता है। कुछ मेडिकल जो है वो यहाँ पर रहते हुए जो है वो चार महीने के बीच होते हैं, लेकिन मेजोरिटी तीन महीने की ही होती है। तो मेडिकल आपको नया देना पड़ेगा, नए वीज़े का पूरा प्रोसेस चलेगा, नया वीज़ा आपका इशू होगा, उस नए वीज़े को लेकर के आप दोबारा से इंटर होंगे और उसके बाद आपका बताका बन जाएगा। तो उम्मीद है ये अपडेट जो है वो बहुत सारे लोग भूले हुए होंगे, क्योंकि कई महीने से ये फ्री था, फाइन माफ़ थे, अब ये दोबारा से स्टार्ट हो रहे हैं। लोगों को बता दें ताकि लोग फाइन से बच सकें। मुझे नहीं ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।